Prabhu Prasad channel में सभी भाई बहनों का स्वागत है। आज कटहल बीज की सब्जी बनाएंगे। कटहल बीज की सब्जी बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए, कटहल बीज को ऐसा काट के एक बाउल लिया है। लाल मिर्ची पाउडर 1 स्पून, नमक स्वाद अनुसार, जीरा आधा स्पून, क्वार्टर स्पून हींग, अदरक कस के लिया है, चौंक के लिए तेल लिया है, धनिया पाउडर आधा स्पून, टमाटर 2 टमाटर मिक्सी करके लिया है, ग्रीन मिर्ची, हल्दी, कड़ी पत्ता। अभी एक कुकर में तेल डाल रही हूँ। तेल गरम होने के बाद जीरा, हींग, कड़ी पत्ता, अदरक, मिर्ची, टमाटर पीस के रखा था ना, वो टमाटर भी इसमें डाल रही हूँ। हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नमक डाल रही हूँ। कटहल का बीज काट के रखा था ना, वो भी इसमें डाल रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ पकने के लिए। इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी पड़ता है, बीज जो है पानी उठाता है। तो अच्छी तरह से मिक्स करके कुकर ढक के 3-4 विसल लेने से सब्जी रेडी हो जाएगा। देखिए सब्जी रेडी हो गया है। इसको अभी मिक्स करके सर्विंग बाउल में निकाल रही हूँ। कटहल बीज की सब्जी रेडी।